नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आपका निर्जला एकादसी जिसे भीम सेनी एकादसी भी कहते हैं इस दिन भगवान स्रीहरी की पूजा करने के साथ बिना अगर जल और फल गरहन किये भी रह जाते हैं तो इस एकादसी का संपूर्ण फल मिलता है और साथ ही जो साल की 24 ए पूजा का मुर्थ क्या है तमाम बाते हम डिस्क्रिप्शन में आपको विस्तार से देंगे इस दिन रभी योग सरवार सिद्धी योग स्वाती नचत्र सीव योग बना हुआ है जिसके कारण इस दिन का महत्व और बढ़ जाता है पारण का समय है 11 जुन की सुब़ 5 बचकर 49 मिनट से सुब़ 8 बचकर 29 मिनट के बीच चलिए जानते हैं जिन विसेश प्रियोग कैसे करें जब आप पूजा कीजिएगा भगवान स्रीहरी विष्णु को कि तो एक सिक्का उनको जरूर अरपित कीजिएगा दक्षिना के रूप में पान के पत्ते पर सुपाड़ी एक सिक्का थोड़ी सी मीठी वस्तू और आप चाहें तो जनेव या मौली धागा रखें लौंग और इलाइची भी रखें और स्रीहरी को अरपित कर दें बाद मे कि अगर कितना भी कमा लें तो कम ही पड़ जाता है लेकिन एक छोटा सा प्रयोग जो सिक्के का प्रयोग है अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में जो धन की मुस्किले हैं वो कम हो गी वो बचत होने लगती है तो सबसे पहले हम आपको बता दें आपकी जानकारी के तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी नौ-के नौ-गरह का साथ आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में. कोई विबिक्ती आपको दो उंगली से पकड़ कर पैसे देता है तो वो पैसे आपको बरकत नहीं देगा. इसलिए कोसिस करें जिन से आप पैसे ले रहे हैं वो भी सभी उंगली से पकड़ के ही आपको पैसे दे और आप भी सभी 5 उंगली पकड़ कर ही पैसे लीजिए तो ये तो थी simple सा परियो दूसरा आप कोसिस करें कि जैसे कि सिटा क्वाइन जो होता है न वो जब भी आप किसी को कोई नेग देते हैं तो 11, 21 ऐसे दें सिर्फ 10 दे दिए 20 दे दिए 50 दे दिए ऐसे मत दीजिए और कभी-कभी क्या होता है एक का सिक्का नहीं है तो आप दो का सिक्का दे देते हैं तो ये भी मत कीजिए चलिए आज हम आपको एक छोटा सा प्रियो देखे कई बार क्या होता है आपका पर्स कभी-कभी खाली हो जाता है आपको लगता है धन कम पढ़ गया एक चोटा सा काम कीजिए एक सिक्का ले लें अब इस सिक्के के साथ आपको एक लॉंग चाहिए और एक लाल रंग का कपड़ा अब इसको मा लक्षमी के सामने कपड पर लॉंग और सिक्का रखकर रखते हैं यह प्रियोग आप किसी भी अमवस्या के दिन पुर्णिमा के दिन खड़ सकते हैं रखने के बाद इसको आप आप चाहें तो लक्ष्मी जी का मंद्द जब कर सकते हैं ओम स्रिय नमा फिर इसको बांध कर धन के अस्थान पर या परस आप अपने नाम का पहला अक्षर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैं लाल रंग के पेंट से नेल पॉलिस तो आपके घर में होगा उससे भी लिख सकते हैं अपने नाम का पहला अक्षर अब हिंदी में इंगलिस में आप किसी भी भासा के लोग हैं अपने भासा के नु पिर अगले दिन सुबह इसको उठा कर अपने पर्स में रखने जब तक ये सिक्का आपके पास है आप देखिएगा धन आता रहेगा कई बार कर्ज बहुत परिसान करता है तब एक छोटा सा काम करें एक सफेद रंग का कपड़ा ले ले इस कपड़े पर आप एक चुटकी ल पीछे रख दें बिना पीछे मुरे घर आ जाए आपका कर्ज बड़ा से बड़ा कर्ज उतर जाएगा अगर धन की मुश्किल ज्यादा परिसान करें तब आप एक छोटा सा काम कीजिएगा आपके घर में मिट्टी का कलस तो होगा उस कलस में या नहीं है तो आपके घर में दिया होगा दिया ले लें दीपक में आप एक स्वस्तिक बना दें सिंदूर से अब उसमें पानी रख दें और एक सिक्का रख दें और अगले दिन पानी को आप पौधे में डाल दें इस कलस को आप सुरक्षित रख लें सिक्का को उठा कर अलग से रख दें अगले दिन इसको भी फिर से करें, यानि कि जैसे कि आपने आज किया तो कल भी करें, ये परियोग लगातार पांस दिन कीजेगा, बाद में इस सिक्के को धन समाल के धन के अस्थान पर रख लिजेगा, बरकत बढ़ा देता है, और एक चीज, घर में चाहते हैं कि अस्थाई लक्ष मी हो बास, तब आप अपने घर में एक मिट्टी के बरतन में, मिट्टी का कलस में, या आपके घर में मिट्टी का बरतन नहीं है, तो एक दीपक ले लें, उसमें चाबल और दुर्वा घास रखें और एक सिक्का रख दें, सिक्का को चाबल से कभर कर दें, मिट्टी के दीपक म से बांध कर अपने घर के उत्तर पस्चिम दिसा में रख दें संभाल कर धन बढ़ता चला जाएगा धन की कमी ही नहीं होगी मा लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए एक छोटा सा काम कीजिए आप एक अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात नहीं तो ऊपने घर के पूज आस्थान पर रख दे याणि की प्लेट के उपर आपको शिक्का रखना है चावल के कुछ दाने रखना है और कुमकुम से पूजा वेगे रहत करें और इसी प्लेट में जब भी आपको कुछ खास काम के लिए जाना हो तो उसमें प्लेट में से एक चावल के दाने अपने पास रखके चले जाएं या सिक्का भी रख सकते हैं ऐसा करने से आपका वो काम पूरा होगा अगर सनीदेव की परिशानी है तब एक काला रंग का कपड़ा ले ले उस पर एक कोईन डग दे और इसके साथ ही थोड़ा सा काली उड़द एक मुठी सवा मुठी ले ले थोड़ा सा काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन बार या पांच बार और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दें, सनी समंधी जो भी दोस होगा, वो समाप्त हो जाएगा, तो ये किस्मत बदलने वाले टोटके हैं, जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा, वैसे गनेज जी को, चुकि इस बार बहुत खास दिन बना गनेज जी को, आपको आपको आय से अफिरा सतरे कि बार क बतलब के काम के सामने रख देजिए हैं, झमनेचाए णाइज को शबहाते हैं, तो नोशवन कैसे पकलटिए के स में सवस्तिक बनाईएं और एक शिक्का रख देजिएा, धन की prob Galite ले गवनको बंदीएं इसंतों, हमेशा ही रखे रहें तो वो भी और अच्छा रहेगा वैसे पुजा स्थान पर आप चावल और दुर्वा के साथ सिक्का जगड रखते हैं तो वो आपके खुशियों में चार चांद लगाता है ये परियोग आपको एकदम से धन के मुश्किल से बाहर निकाल लेगा लेकिन अगर आप सिबजी के मंदिर में पूजा करते जाते हैं और सिबजी को पूजा करने के बाद दक्छिना की रूप में कुछ सिक्के का भेट करते हैं तो ऐसा करने से भी सिबजी की किरपा से जीवन में धनकी कमी नहीं होती और साम के वक्त जब आप दिया जलाते हैं तब दीपक में सिक्का डाल कर ही जलाएं और ये सिक्का रूज आप डालिएगा नकात्मक उर्जास माप्त होगी और अच्छे अबसर जीवन में मिलेंगे जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा और आप चाहते हैं कि नौकरी बैपार में खूब आपकी तरक्की हो तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बाहंद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही खास कर सनी बार के दिन आप गरीबों को खाने पीने के वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी भी अमवस्या को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए भूला भुआ भाग भटका भाग भी आपके पास आजाएगा इस एकादसी पर अगर धनिये में धनिये के साथ सिक्का रखकर किसी भी मिट्टी के बरतन में रखकर पानी भर दें और अगले दिन इसको अपने गमले में बो दें और इस सिक्का को उठा कर संभाल कर रखें फिर अगले बार यूच करें तो सर्बोत्तम माना जाता है होता है क्योंकि इसमें भगवान का आशिरवाद ही पा होता है और जो गनेश जी को आपने सिकार पित किया है उस सिक्के को आप हमेशा संभाल कर रखें खर्च मत कीजिएगा देखें कैसे बरकत होता है तो भगवान स्री हरी का आसिरबाद है इस सिक्के में संभाल कर रखें आप चाहें तो लाल कपड़े में लपेट का भी रख सकते हैं धनस्थान पर हम आपसे विदा लेंगे जानकारी अच्छी लगे तो अपनों के साथ वीडियो को सेयर जरूर करें